हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ, आप बढ़िया और एकदाम मजे में होंगे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे संग्या संग्या क्या होती है? बच्चों संसार में प्रतेख वस्तू की पहचान उनके नाम से होती है संसार की कोई भी वस्तू ऐसी नहीं है जिसका नाम ना हो यही नाम क्या है संग्या कहलाते है अर्थात नाम ही संग्या है सामने हमारे चित्र हैं उनके जरिये जाने पहले चित्र में महात्मा गांदी दूसरे चित्र में क्या है कुर्सी अगले में ताजमेहल और उसके अगले में बुढ़ापा तो बच्चों, इन चित्रों के अधार पर देखिए जिसे मात्मा गांदी एक व्यक्ति का नाम है और कुर्सी एक वस्तू का नाम है निरजीव चीज है ताजमेहल एक इमारत का नाम है और भुड़ापा भाव एवं अवस्ता है तो ये सबी शब्द क्या है संग्या कहलाते हैं आईए एक बार संग्या की परिवाशा जान लेते हैं किसी व्यक्ति वस्तू स्थान या भाव के नाम को संग्या कहते हैं अब हम जानेंगे संग्या के भेद 25. संग्या शब्दों को नामों एवं कुणों के अनुसार तीन भेदों में बाटा गया है पहला है व्यक्तिव आचक संग्या, दूसरा जातिव आचक संग्या और तीसरा है भाव आचक संग्या सबसे पहले समस्तें व्यक्तिव आचक संग्या क्या है जो नाम किसी विशेश व्यक्ति जैसे नहरूजी चित्र दिया गया है हमारे सामने स्थान जैसे कुतमिनार वस्तु जैसे गुडिया का बोत कराते हैं उन्हें व्यक्ति वाचक संग्या कहते हैं यानि कि special किसी का नाम अगर आपको पता है तो वो है व्यक्ति वाचक संग्या दूसरा है जाति वाचक जो नाम पूरी जाती या समु का बोट करा आई उन्हें जाति वाचक संग्या कहते हैं जिसे आदमी, आदमी में किसी आदमी का नाम नहीं ली घा गया किवल आदमी क्या गया है, आदमी तो बहुत सारे होते हैं, सोना, यह सेना, बकरी, स्कूल, यह सब क्या है, जाती, किसी पर्टिकलर स्कूल का नाम नहीं है, किवल स्कूल कहा गया, तो स्कूल तो बहुत सारे होते हैं, तो यह क्या है, जाती का बूत कराते हैं, यह जाती जो नाम दिखते नहीं जिने हम फूह नहीं सकते किवल महसूस करते हैं उन्हें भाव आजक संग्या कहते हैं जिसे बुड़ापा हरी हाई हसना यह च्रूर्मारी भाव हंद्धर हूं आई आये कुछ लया कुछależ संग्याय हैं उनके बारे में जान लेते हैं जैसे व्यक्ति वाचक संग्या में दिनों, महीनों के नाम, नदियों, त्योहारों, खेलों, देशों, इमारतों, शहरों के नाम आते हैं और जाति वाचक संग्या में पल, सबजी, पशुपक्षी, व्रिक्ष, खिलोने, बाग, बगीचे, आदमी इनके नाम आते हैं और भाव आचक संग्या में सुख दुख दर्द आनंद क्रोध हसी खुशी मिठा स्वादिश्ट इनके नामाते हैं अब है इसमें जानने योग्य बाते इने जान लेते हैं जिसे संसार की प्रतेक वस्तु का कोई न कोई नाम होता है और वो संग्या होती है संसार की सभी वस्तु में संग्या होती है व्यक्ति तथा वस्तु की पहचान संग्या यानिकी उसके नाम से होती है आए ध्यान देने योग्य बाते हैं इसमें इस पार्ट में इने जान लेते हैं प्रßenों क winner किसे किसी व्याक्ति वस्तुस्थान यर भाव के नामको संग्या कैते संग्या शब्डेन टीन प्रकार के हुण टे व कितिव आचक संग्या जाती वाचक संग्या और भाव आचक तो मिद्ध करती हूं आपको संगया संभज आया होगा आपने समझ लिया होगा कि संगया किसे कहते हैं । इसके भेद भी जाने है अब आप रह तरह की संगया शब्दों को और खटा कीजिए उन्हें जानने का प्रयास कीजिए कर अब भियास कारयाब स्वय म कीजिए यूफ आहूँ दो